नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news 24। जिस तरह से आए दिन सोशल मीडिया का दौर चल रहा है, इसी बीच अब cyber crime जैसे मामले सामने आते नजर आते हैं। आपको बता दें कि जिस तरह से आए दिन cyber crime का अटैक बढ़ता ही जा रहा है, आए दिन जो यंग जनरेशन के लोग हैं वो काफी हद तक चपेट में आ रहे हैं। आपको बता दें जो कॉलेज में पढ़ने वाले विद्यार्थी यानी स्टूडेंट है वो काफी ज्यादा cyber crime के चपेट में आ जाते हैं। हालांकि वो कई ऐसे एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं जिससे उनका पूरा अकाउंट हैक कर लिया जाता है और उनसे उनके अकाउंट को खाली कर दिया जाता है और उनसे कई ऐसे पैसे नगद ले लिए जाते हैं। हालांकि आए दिन आ, कई जो यंग जनरेशन के लोग हैं इसका शिकार होते रहते हैं। आपको बता दें कि कुछ cyber crime में एक नए भी तकनीकी अपनाने लगे हैं। हालांकि जिस तरह से लोगों को आए दिन सोशल मीडिया पर भरोसा होते जा रहा है, हालांकि लोग कहीं भी रहते हैं, जहां भी रहते हैं, वहां की तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट कर देते हैं और लोगों को लगता है कि ये उनको स्मार्ट वे को दर्शाता है। पर आपको बता दें कि जिस तरह से वो तस्वीरें बयां करते हैं, कहीं ना कहीं वो अटैक के मामलों का शिकार बनना शुरू हो जाते हैं उसी समय, उसी घंटे और उसी पल में। हालांकि ये लोगों को रूबरू कहाँ, लोग तो इसको मॉडर्न वे का एक स्टाइल मान रहे हैं और जनरेशन से चल रहे युगों का एक पीढ़ी मान रहे हैं। पर आपको बता दें कि cyber crime उन्हीं पर ज्यादा अटैक करते हैं जो हालांकि आए दिन सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं। हालांकि कई गेम के लिए एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं। आपको बता दें कि कुछ एप्लीकेशन ऐसे भी है जो आपके सारे डाटा को स्टोर कर लेता है और आपको धमकी देने लगता है। हालांकि कॉल करके आपसे पैसे ऐंठने की चीजें सामने आते हैं। तो ऐसे कई मामले थाना में दर्ज किए जाते हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन करे तो करेगा। ऐसे कई मामले पुलिस थाना में भी मौजूद है। लोग जब cyber crime उनके साथ हो जाता है तो लोग मामले की जांच कराने के लिए पुलिस थाना दौड़े भागे जाते हैं। हालांकि पुलिस प्रशासन भी इसमें क्या ही कर सकती है, जब आप एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करके आप पूरा अलाउ कर देते हैं, अपना स्टोरेज अलाउ कर देते हैं, आप अपना कॉन्टैक्ट अलाउ करते हैं, आप यहाँ तक कि अपने OTP तक शेयर कर देते हैं। हालांकि ये चीजें आपके साथ होगा ही और इससे रूबरू रहने के लिए आपको अपडेट लेते रहना पड़ेगा। जिस तरह से आप अपने एप्लीकेशन का भी अपडेट करते हैं, आपको ये चीज़ की जानकारी होनी आ, रखनी चाहिए कि आप कौन से एप्लीकेशन को कब इंस्टॉल कर रहे हैं, क्या उसमें अपडेट है, क्या फीचर है। आप बिना सोचे समझे अलाउ कर देते हैं। यही कारण है cyber crime के अटैक के बढ़ने का चांसेस। आपको बता दें कुछ ऐसे मामले सामने आ रहे हैं जिस तरह से cyber crime का दबदबा अब पूरे देश में फैल गया है। हालांकि अब बता दें कि जिस तरह से अब ना OTP शेयर करना होगा, ना ही मोबाइल नंबर की जरूरत होगी, फिर भी आपके बैंक के खाते से पैसे कटने शुरू हो जाएंगे। आइए जानते हैं क्या है वो तरीका जो cyber crime ज्यादातर उस तरीके को आजमा कर आपसे कई पैसों की ठगी करते हैं। और तो आइए बताते हैं वो कौन से तरीके हैं जो सबसे ज्यादा इस वक्त cyber crime का एक प्रारूप बना हुआ है। आइए हम आपके बीच साझा करते हैं।
ऑनलाइन फ्रॉड करने के लिए हैकर्स ने नया तरीका ढूंढ लिया है। जी हां, हैकर्स अब बिना किसी को कॉल किए या फिर मैसेज भेजे भी बैंक अकाउंट से पैसों की चोरी कर रहे हैं। हाल ही में ऐसे कुछ मामले सामने आए। इसके लिए हैकर्स ने लोगों को सरकार की तरफ से दी जाने वाली एक सुविधा का इस्तेमाल किया है। आपको बता दें कि साइबर अपराधी लोगों को ऑनलाइन ठगने के लिए लगातार नए तरीके ढूंढते रहते हैं और ये यूजर्स को मैसेज या कॉल के जरिए फर्जी लिंक भेजकर या अन्य किसी तरीके से ठगते हैं। वही यूजर्स की निजी जानकारियां चुराकर उनको जाल में फंसाया जाता है और फिर बैंक अकाउंट खाली किया जाता है। हाल ही में स्कैम का एक और नया तरीका सामने आया है। आपको बता दें जिसमें हैकर्स ना तो किसी को कॉल करते हैं और ना ही OTP मांगते हैं और ना ही कोई फर्जी लिंक भेज रहे हैं, बल्कि एक नए तरीके से लोगों के बैंक अकाउंट खाली कर रहे हैं। पिछले कुछ सालों में जिस तरह से एजेंसियां साइबर अपराधों को रोकने के लिए सजग हुई है, वहीं अपराधियों ने भी फ्रॉड करने का तरीका बदलना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि हैकर्स ना तो लोगों को कॉल करें और ना ही लिंक भेज रहे हैं, फिर भी आपके अकाउंट की सारी डिटेल्स चुरा करके आपके पैसे खाली कर देते हैं। साइबर अपराधी यह सब करने के लिए AEPS का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसे सरकार ने लोगों की सुविधा के लिए लॉन्च किया था। आपने भी AEPS का इस्तेमाल करके बैंक से पैसे निकाले होंगे जरूर, क्योंकि AEPS यानी कि Aadhaar card enable payment system एक ऐसी सर्विस है जिसमें Aadhaar card और बायोमेट्रिक के जरिए बैंक अकाउंट से पैसे निकाले जाते हैं और जिन यूजर्स का बैंक अकाउंट Aadhaar card से लिंक होता है और AEPS इनेबल रहता है, वो बिना किसी चेकबुक, ATM कार्ड आदि के भी अपने अकाउंट से पैसे निकाल सकते हैं। हालांकि इसके लिए रिजर्व बैंक ने एक लिमिट सेट की है। साइबर अपराधियों ने लोगों को चूना लगाने के लिए यह नया तरीका ढूंढा है, जिसमें वो लोगों की जानकारियां चुराकर AEPS का इस्तेमाल करते हैं और बैंक अकाउंट खाली करते हैं। इसके लिए हैकर्स ने सरकारी दफ्तरों से लैंड अलॉटमेंट दस्तावेज की चोरी करनी शुरू कर दी है। आपको बता दें कि इन दस्तावेजों पर लोगों के फिंगरप्रिंट यानी कि उंगलियों के निशान दर्ज होते हैं और अपराधी दस्तावेज से बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के लिए फिंगरप्रिंट चोरी करते हैं और Aadhaar card number और बायोमेट्रिक डिटेल मिलने के बाद बैंक से पैसा निकालना उनके लिए बहुत ही आसान हो जाता है। वहीं इस नए तरीके के स्कैम से बचने के लिए यूजर्स को अपना Aadhaar card सुरक्षित करना होगा। इसके लिए यूजर्स को अपना Aadhaar card किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। अगर शेयर भी करना है तो वो masked aadhaar card का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें Aadhaar card का नंबर किसी के हाथ नहीं लगता है। और इसके अलावा वो Aadhaar card number की जगह वर्चुअल आईडी शेयर कर सकते हैं, यानी VID वो शेयर कर सकते हैं। इसके लिए यूजर्स को सबसे पहले UIDAI की वेबसाइट पर जाना होगा। यहाँ उन्हें मास्क आधार और वीआईडी जनरेट करने के विकल्प मिल जाएंगे। अपने Aadhaar card और मोबाइल नंबर अपने Aadhaar card और मोबाइल नंबर को दर्ज करके वो अपने आधार को सुरक्षित कर सकते हैं। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से आए दिन cyber crime का दबदबा पूरे देश में बढ़ रहा है, जिस तरह से पुलिस प्रशासन, जिस तरह से टीम आए दिन cyber crime को रोकने के लिए उपाय लगा रही है, नई नई तकनीकों का इस्तेमाल करिए, वहीं cyber crime भी नए तकनीकों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। जिस तरह से आपने सुना कि कैसे Aadhaar card से पैसे ठगे जाते हैं, किस तरह से Aadhaar card से आपके पैसे खाली हो सकते हैं बैंक के, तो आपको इससे बचने के लिए अपना वर्चुअल आईडी कार्ड शेयर करना होगा अगर आप किसी को शेयर करते हैं तो। तो जैसा कि आ, मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप वेबसाइट लिंक पर जा करके अपने वर्चुअल आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और विकल्प चुन सकते हैं, वैसे करके आप अपने Aadhaar card को सुरक्षित कर सकते हैं। हालांकि अगर आपसे कोई आपका Aadhaar card मांगता है तो उससे देने से बचें। हालांकि ये पैसे आपके होते हैं, इसलिए आपकी कमांड आपके हाथ में है। आप किस तरह से सोशल मीडिया और आए दिन cyber crime को रोक सकते हैं, यह पूरा डिपेंड करता है आप पर। तो सतर्क रहे, सावधान रहे और इसी तरह तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए ek news 24 पर। अगर YouTube पे देख रहे हैं तो YouTube चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।